Hello friends, welcome to our channel Current Affair Updated. This is Dewashish Awasthi. इस लेक्चर को जरूर एंड तक देखिएगा क्योंकि हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं MCQ series, that is multiple choice questions में लेके आया हूँ। टॉपिक वाइज सीरीज जो हमारी चल रही थी, जहाँ पर हम indian polity की एमसीक्यू डिस्कस कर रहे थे टॉपिक वाइज। तो आज जो टॉपिक है वो है Preamble. अब आप सोचोगे Preamble हमने पढ़ा हुआ है, हमने सर Preamble पूरा देखा हुआ है, बट क्वेश्चंस किस तरह आते हैं। इस लेक्चर को अगर एंड तक आपने देख लिया तो आपको ये समझ में आएगा किस तरह के Preamble से क्वेश्चन आते हैं। मैंने सारे टाइप के क्वेश्चन Preamble के कवर कर दिए हैं, तो एंड तक जरूर देखना अगर आपको मार्क्स स्कोर करने हैं। डिफिकल्ट से लेके ईजी तक मैंने दोनों का मिक्सअप करके आपके सामने ये लेक्चर लेके आया हूं मैं आपके सामने। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं Preamble के क्वेश्चंस किस तरह एग्जाम में आते हैं। तो सबसे पहले I hope सबने Preamble तो पढ़ा ही होगा। ओके, तो सबसे पहला क्वेश्चन है कि preamble of the constitution was amended by. ये एक बेसिक सा क्वेश्चन है कि Preamble कॉन्स्टिट्यूशन में कब अमेंड हुआ था। I think जब भी आपने Preamble सबसे पहले पढ़ा होगा तो ये लाइन तो जरूर जरूर पढ़ी होगी कि तीन वर्ड जो हैं वो Preamble में ऐड किए गए थे, that is socialist, secular and integrity. और ये तीन वर्ड किस अमेंडमेंट से आए थे? That is forty second amendment act 1976, जिसको हम मिनी कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया भी कहते हैं। Remember, so the preamble of the constitution was amended कब? इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? That is option number C. और तीन वर्ड्स मैंने आपको बता दिए हैं, socialist, secular and integrity were added in the constitution. Okay, तो correct answer option number C. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, question number second. Second question देखिए, इस तरह क्वेश्चन आप देख रहे हैं आजकल एग्जाम से बहुत पूछा जा रहा है कि पूछा जाएगा who has termed the constitution as sacred document. किसने कहा था कि who has termed constitution as a sacred document, किसने कॉन्स्टिट्यूशन को सेक्रेड डॉक्यूमेंट कहा था? ये ऐसे क्वेश्चन बहुत पूछा जा रहे हैं, ये किसने कहा था। आप देख रहे हैं एग्जाम में इस तरह क्वेश्चन बहुत पूछ रहे हैं स्टेट सर्विसेज में। ओके, अब ऑप्शन है बी आर अंबेडकर ने कहा, महात्मा गांधी ने, दीनदयाल उपाध्याय, मोहम्मद अली जिन्ना ने। तो ये कुछ कट तो कर ही सकते हो, तो कॉन्स्टिट्यूशन सेक्रेड डॉक्यूमेंट दीनदयाल उपाध्याय तो नहीं कहेंगे, ये शायद ऑप्शन में आप इनको कट कर सकते हैं, जिन्ना जी को कट कर सकते हैं, महात्मा गांधी को कट कर सकते हैं। जो मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर लग रहा है वो है B R Ambedkar. Yes, the correct answer is B R Ambedkar. Static part है, इसको याद करना पड़ेगा आपको कि बी आर अंबेडकर ने ये लाइन कही थी। आपको पता होगा ड्राफ्टिंग कमेटी जो थी कॉन्स्टिट्यूशन की, उसके चेयरमैन कौन थे? बी आर अंबेडकर ही उसके चेयरमैन थे। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, question number third. Which part of the Indian Constitution has been described as a soul of the Constitution? Constitution के किस पार्ट को आप उसकी सोल कहते हैं? ऐसा क्वेश्चन आएगा डायरेक्ट। तो यहां पर तो हम Preamble क्वेश्चन कर रहे हैं, कुछ लोग कह रहे होंगे सर इसका आंसर Preamble होगा, बिल्कुल सही है, इसका करेक्ट आंसर Preamble है। पर जब ऐसे क्वेश्चंस आते हैं मिक्सअप हर टॉपिक के, फंडामेंटल राइट, डीपीएसपी, सब मिक्सअप आएंगे तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे। तो याद रखिएगा सोल ऑफ the constitution किसे कहेंगे? Preamble को। जल्दबाजी में फंडामेंटल राइट्स मत लगा देना। ओके, तो याद रखना करेक्ट आंसर जो है that is option number C, that is the preamble. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, that is question number fourth.
Who among the following called the preamble of the Indian Constitution? किसने कहा था कि the preamble जो है the horoscope of our sovereign democratic republic? किसने कहा था कि preamble जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन का horoscope of our sovereign democratic republic? ये स्टेटमेंट किसने दिया? देखिए ऐसे क्वेश्चन मैंने बताया आपको, स्टेटमेंट फ्रेम क्वेश्चन फ्रेम किए जा रहे हैं, ये डायरेक्ट क्वेश्चन होते हैं, स्टैटिक होते हैं, याद नहीं हो तो गलत हो जाते हैं, और हम यहाँ पर जनरली एग्जाम में इसके ऐसे क्वेश्चन में गेस करते हैं। ओके, ऑप्शन है नेहरू है, वल्लभ भाई पटेल है, बी आर अंबेडकर है, के एम मुंशी है। अब कुछ लोग बी आर अंबेडकर की ओर जा रहे होंगे ये भी स्टेटमेंट देख के, बट ये स्टेटमेंट बी आर अंबेडकर ने नहीं कहा है। इसका करेक्ट आंसर जिनकी इमेज यहाँ पर बनी हुई है, इसका correct answer yes you are correct, that is option number D, K M Munshi. तो याद रखिएगा के एम मुंशी ने ये स्टेटमेंट दिया था। तो ये स्टैटिक पार्ट में याद कर लेना, नोट्स में लिख लेना, ऐड कर लेना, क्योंकि मेरा लेक्चर का मतलब ही यहाँ पर यह है कि आप कुछ चीज़ें नई चीज़ सीख के जाओ यहाँ पर। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। What is the legal nature of preamble of the constitution? Preamble का लीगल नेचर क्या है? ठीक है, देख लेते हैं। क्या वो एनफोर्सेबल है लॉ के द्वारा, क्या वो एनफोर्सेबल नहीं है, या तो एनफोर्सेबल है ऑन स्पेशल सर्कमस्टांसेस, ये ऑप्शन है। तो आपने पढ़ा होगा preamble में जो भी लिखा गया है, याद रखिए it is not enforceable in law. Remember in the court of law it is not enforceable, ये पॉइंट आपको याद रखना है। करेक्ट आंसर है option number B, it is not enforceable. तो इस पर ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है, याद रखिए the preamble in the constitution is not enforceable in the court of law, ये पॉइंट आपको याद रखना है एग्जाम पर्सपेक्टिव से। ओके, आई होप जब आपने preamble की क्लास मुझसे पढ़ी होगी पॉलिटी में, जो मेरे एप्लीकेशन में है, तो आपको ईजिली ये चीज बन रही होगी। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, how many types of justice has been enriched in the preamble of the constitution of India. अब देखिए इसका आंसर तो यहाँ पे लिख दिया गया है, ठीक है, चलो कोई बात नहीं। जस्टिस, uh, तीन टाइप के जस्टिस बोले गए हैं, तीन टाइप के जस्टिस होते हैं। चलिए इसका आंसर बी है, सही है। बट मुझे अब टाइप्स ऑफ जस्टिस बताओ, कितने टाइप के जस्टिस जो हैं वो Preamble ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन में लिखे हुए हैं। अगर आप preamble देखोगे तो उसमें सॉवरेन है, सोशलिस्ट है, सेकुलर है, डेमोक्रेटिक है, रिपब्लिक है, जस्टिस है, लिबर्टी है, इक्वालिटी है, फ्रेटर्निटी है, ये सारे वर्ड्स जो है वो preamble में मेंशन है। अब ये जो जस्टिस वर्ड है ना, वो कितने टाइप के जस्टिस मेंशन है, क्वेश्चन ये है। तो करेक्ट आंसर तो है option number B, that is three types of justice. और इसको नहीं पता social, economic and political justice. तो याद रखिएगा तीन टाइप के जस्टिस हैं, social justice, economic justice and political justice. ऐसे क्वेश्चन आते हैं और बड़े ही स्टैटिक हो जाते हैं, कुछ लोग वन फोर फाइव ऐसे कंफ्यूज होंगे। Correct answer option number B, that is three types of justice mention है। ओके, चलिए, the objective of Indian constitution is reflected in which of the following. Constitution का ऑब्जेक्टिव जो है, अभी मैंने बताया soul of the constitution preamble है, ऑब्जेक्टिव कहाँ है कॉन्स्टिट्यूशन का, कहाँ मेंशन है? तो I think आपने पढ़ा होगा जब कि ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन पास किया गया था बाय बी आर अंबेडकर, और जिसको आज हम उस ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन के मॉडिफाइड वर्जन को ही हम क्या कहते हैं, preamble कहते हैं। चलो कमेंट बॉक्स में मुझे बताओ वो जो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन पास किया था जवाहरलाल नेहरू ने, वो किस डेट में पास किया था? ठीक है, मुझे डेट का आंसर चाहिए।
मैं आंसर हिंट दे रहा हूँ, 1946 ईयर था, मुझे डेट चाहिए जब ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन, याद रखिएगा नेहरू जी ने पास किया था, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करके बताएंगे। और उसी ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन को आज हम Preamble कहते हैं। तो ऑब्जेक्टिव जो indian constitution के हैं उसको आप मॉडिफाइड वर्जन में Preamble ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन कह सकते हैं। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर बी है। और ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन का पास हुआ, इसकी डेट मुझे कमेंट बॉक्स में आंसर में चाहिए। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, that is question number 8। The ideals and objectives outlined in the preamble of the Indian Constitution has been further elaborated in। ठीक है, मतलब ये जो आइडियाज और ऑब्जेक्टिव्स हैं जो मेंशन है Preamble में, वो फर्दर आगे कहाँ एलोबरेट किए गए हैं, ठीक है, कहाँ उनके बारे में और भी चीज़ें मेंशन हैं। जैसे हमें पता है Preamble में क्या क्या चीज़ें हैं, उसको देखते हुए आगे और कहाँ एलोबरेट किया गया है। तो इसका करेक्ट आंसर देखा जाए तो बिल्कुल डीपीएसपी में, बिल्कुल जो चीज़ Preamble में है वो इक्वालिटी की बात करें, सब चीज़ें उसमें भी हैं, याद रखिए डीपीएसपी में। फंडामेंटल राइट्स में भी हैं, बिल्कुल हैं, ठीक है, फंडामेंटल ड्यूटीज़ में भी एनरिच हैं, बिल्कुल। तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन सी है। अगर देखा जाए इस ऑप्शंस के अकॉर्डिंग तो यार ये करेक्ट आंसर सी है। लिखा है यहाँ पर डी में लिखा हो कि नो वेयर, ऐसा नहीं है, अगर आप देखेंगे तो इन तीनों टॉपिक्स में एलोबरेटेड हैं। तो correct answer that is option number C is the correct answer. ठीक है, इसकी पीडीएफ मेरे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी और वीडियो को एंड तक जरूर देखो। अगर आप Preamble के सारे टाइप के क्वेश्चन सॉल्व करने हैं ना, इस लेक्चर को देख लो, Preamble ऑटोमेटिकली कंप्लीट हो जाएगा अगर आपने एक बार पढ़ रखा होगा तो, ठीक है। और नहीं पढ़ा है तो एप्लीकेशन डाउनलोड करो, वहां पर जाकर मेरे लेक्चर को जरूर देखो। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है। अब देखिए अभी हम जस्टिस की बात करें, तीन टाइप की जस्टिस की बात की थी मैंने, तो उसमें लिखा जो इकोनॉमिक जस्टिस है, ठीक है, तो लिखा हुआ है is one of the objective of the Indian constitution. बिल्कुल हमारे Preamble में मेंशन भी है इकोनॉमिक जस्टिस। बोला वो कहां पर मेंशन है, तो एक तो मैंने आपको बता दिया जस्टिस के टाइप्स में अभी हमने बताया था इकोनॉमिक जस्टिस जो है, ठीक है, वो कहाँ मेंशन है, वो ऑफकोर्स मेंशन है Preamble में, ठीक है, तो Preamble तो आंसर होगा ही। तो देखा जाए तो इस पर Preamble मेंशन नहीं है, ठीक है, Preamble इन दोनों में मेंशन है। अब फंडामेंटल राइट में या डीपीएसपी में कोई एक ही हो सकता है, तो याद रखिएगा ये जो आपका इकोनॉमिक जस्टिस है ये Preamble में मेंशन है और कहाँ मेंशन है, that is directive principle of state policy में मेंशन है, ठीक है। तो डायरेक्टली अगर देखा जाए तो करेक्ट आंसर ऑप्शन में बी है, क्योंकि दोनों अगर हम देखें एक्सप्लिसिटली Preamble इसमें भी मेंशन है और डीपीएसपी में भी आप देखेंगे कि इकोनॉमिक जस्टिस आर्टिकल 38(1 जो है, याद रखिएगा यहाँ पर चीज़ें मेंशन की गई वेलफेयर ऑफ द सिटीजन्स के लिए, वहाँ पर इकोनॉमिक जस्टिस की भी चीज़ें मेंशन है। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर बी होगा, जहां पर आप देख सकते हैं डायरेक्टली इकोनॉमिक जस्टिस मेंशन किया गया है। तो यहां पर ऑप्शन के अकॉर्डिंग मैं ऑप्शन नंबर बी की ओर मूव करूंगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेंथ। एक वे ये भी है कि कुछ यहाँ पर केसेस दे दिए गए और बोला गया इनको क्रोनोलॉजिकल अरेंज करो, जैसे कि Golaknath case, Kesavananda Bharati case, twenty fourth constitution amendment act, forty second amendment act. Okay, अब इनके ईयर अगर पता हो तो अरेंज कर लेंगे, जैसे 1976 आपको पता होगा फोर्टी सेकंड का है, ट्वेंटी फोर्थ का 1971 है, केशवानंदा भारती केस 1973 है, गोलकनाथ केस 1967 है। तो अरेंज हो जाएगा यहाँ पर, वन पहले आएगा, ओके, उसके बाद देखा जाए वन के बाद that is option number three आएगा, तो वन थ्री फिर टू और four, one three two four, that is option number A is the correct answer. Match the following I think easy है, और आप इसको मैच भी कर सकते हो। Correct answer option number A था। ईयर्स अगर पता हो तो it can easily be matched. Okay, next question eleventh, in which case did Supreme Court first declared preamble is not the part of constitution? Preamble constitution का पार्ट नहीं है, ये सुप्रीम कोर्ट ने सबसे पहले किस केस में बोला था? बड़ा इंपॉर्टेंट केस है, मैं ईयर बता देता हूँ। 1960 में सुप्रीम कोर्ट ने ये बात बोली कि preamble is not the part of the constitution, और ये उन्होंने बोली थी बेरूबारी केस में, याद रखिएगा 1960 में केस हुआ था और इस केस के अकॉर्डिंग सुप्रीम कोर्ट ने बोल दिया था preamble is not the part of the constitution, remember. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which of the following case Supreme Court held that preamble forms the part of the constitution? Preamble constitution का पार्ट है। तो अगर आपने मेरे लेक्चर्स देखा होगा तो मैंने वहां बताया बिल्कुल कि 1973 में केशवानंद भारती केस में सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि yes preamble is a part of the Indian constitution. ठीक है, ये बात बोला। इवन एलआईसी के केस में भी बोला कि preamble is a part of the constitution, integral part of the constitution. 1995 में केस हुआ था। तो अब ऑप्शन में देखिए, ये ऑप्शन में तो कहीं मेंशन ही नहीं है, दोनों ऑप्शन मेंशन नहीं है। तो अब करेक्ट आंसर क्या मार्क करें भाई, अब ये दोनों में बोला हमने ये पढ़ा है, इसका करेक्ट आंसर इस ऑप्शन के अकॉर्डिंग सी ऑप्शन होगा, Bommai versus Union of India 1992 का केस। इसमें भी सुप्रीम कोर्ट ने बोला था कि preamble is a part of Indian constitution. Remember, जिसको नहीं पता इसको नोट डाउन करें। Remember Bommai versus Union of India 1994, sorry 1992 बोल दिया मैंने, 1994 में केस हुआ था जहां बोला गया था preamble of a constitution is integral part of the constitution, ये सुप्रीम कोर्ट ने बोला है। तो अपने नोट्स में ये पॉइंट आप और ऐड कर लो, एलआईसी वाला तो एडेड है, ये वाला पॉइंट भी आप ऐड कर लो। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, question number thirteen, which one of the following objectives is not embedded in the preamble of the constitution? कौन सा preamble में preamble में चीज मेंशन नहीं है? लिबर्टी ऑफ थॉट मेंशन है, लिबर्टी ऑफ एक्सप्रेशन मेंशन है, लिबर्टी ऑफ बिलीफ ये भी मेंशन है, इकोनॉमिक लिबर्टी नहीं मेंशन है, याद रखिएगा। तो बी जो है वो करेक्ट है क्योंकि ये कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन नहीं है। लिबर्टी फाइव टाइप्स की लिबर्टी मेंशन है, याद रखिएगा, बट इकोनॉमिक लिबर्टी नहीं मेंशन है। तो correct answer option number B. Fourteen question, in the preamble of Indian constitution which justice is provided to all its citizens? कौन सा जस्टिस जो है वो सारे सिटीजन्स को प्रोवाइडेड है? अभी मैंने बताया कितने टाइप के जस्टिस होते हैं, तीन। कौन कौन से? Social, economic and political, that is option number D. देखिए एक ही क्वेश्चन को पूछेंगे तरीके अलग हैं। जस्टिस कितने टाइप्स के आंसर था, दैट इज थ्री। यहां पूछ लिया जस्टिस कौन कौन से टाइप्स के मेंशन है, सोशल, इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल। एक ही क्वेश्चन को पूछने के तरीके बदल जा रहे हैं, ठीक है। तो correct answer option number D है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, question number fifteen, which of the following reflects the most appropriate relationship between law and liberty? कानून और लिबर्टी के बीच में सबसे बेस्ट रिलेशन क्या है? देखिए लिबर्टी तो तभी मिलेगी ना आपको, लिबर्टी फ्रीडम कुछ भी कहिए तब मिलेगी ना जब आपके पास वो लॉ फ्रीडम और या लिबर्टी तब मिलेगी जब हमारे पास कानून होंगे उनको प्रोटेक्ट करने के लिए, ठीक है। कानून ही नहीं होगा तो आपको कौन फ्रीडम देगा भाई? हो सकता है कानून ही आपको तालिबान उठा के ले जाए, फॉर एग्जाम्पल अफगानिस्तान में जब मन आपको उठा के ले जाए। तो लॉ होना जरूरी है, अगर लॉ नहीं होगा तो लिबर्टी फ्रीडम कैसे मिलेगी? तो लिबर्टी और लॉ का रिलेशनशिप जो है वो डायरेक्ट यही है, ठीक है। ऑप्शन से आप यहां पर पढ़ेंगे तो बी मुझे अप्रोप्रिएट आंसर लगता है कि अगर यहां पर कानून नहीं होगा, if there is no law then there is no liberty. बिल्कुल मैंने बताया ना, कानून ही नहीं होगा तो आपको फ्रीडम और लिबर्टी कैसे मिलेगी, है ना। कि जैसे अफगानिस्तान में कोई कानूनी वर्क नहीं करेगा तो आपकी लिबर्टी और फ्रीडम खत्म हो जाएगी। तो करेक्ट आंसर यहाँ ऑप्शन नंबर बी है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन पूछा गया है सबसे सही एक्सप्रेशन सेकुलर वर्ड को इंडिया में किस तरह हम डिफाइन कर सकते हैं। सेकुलर वर्ड याद रखिएगा, इंडिया में पॉजिटिव कॉन्सेप्ट है सेकुलरिज्म का, मैंने पढ़ाया हुआ है, पॉजिटिव कॉन्सेप्ट है। ऑप्शन देख लेते हैं। इंडिया के पास बहुत सारे रिलीजन है इसलिए इंडिया सेकुलर है। इंडिया के पास रिलीजियस फ्रीडम है इसलिए सेकुलर है, ठीक है। Religion depends upon the will of the individual इसलिए सेकुलर है। या कोई जो स्टेट है, याद रखिएगा जो सरकार है, जो स्टेट है, उसका खुद का कोई रिलीजन नहीं है। बिल्कुल सही बात है, करेक्ट आंसर ऑप्शन में डी है, there is no religion of the state in India. State का खुद का रिलीजन नहीं है, ठीक है, ये बात आपको याद रखना है, ठीक है। और स्टेट हर रिलीजन को इक्वली प्रमोट करती है, ठीक है, बट उसका खुद का कोई रिलीजन नहीं है। तो correct answer option number D है, और वो हर रिलीजन को इक्वली ट्रीट करती है, दैट मीन्स सेकुलरिज्म। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 17 में आते हैं। The mind of the makers of the constitution of India is reflected in which of the following. जो याद रखिए कॉन्स्टिट्यूशन को फ्रेम कर रहे थे, ठीक है, the mind of the makers of the constitution of India reflected, वो उनका जो माइंड है, उनकी जो थिंकिंग है एक तरीके से ब्रीफ कहाँ मेंशन है कॉन्स्टिट्यूशन का। तो बिल्कुल हम आइडेंटिटी कार्ड भी कहते हैं अपने preamble को, ब्रीफ आप इंट्रोडक्शन कह सकते हैं कॉन्स्टिट्यूशन का। तो इसका आंसर होगा that is the preamble. Preamble में ही रिफ्लेक्ट होता है हमारे मेकर्स जो थे उनका माइंड ऑफ द मेकर्स, किस तरह वो कॉन्स्टिट्यूशन को लिखना चाहते थे, वो उनके preamble में शो होता है। तो correct answer that is the preamble. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, क्वेश्चन नंबर 18, which of the following is correct. इनमें से कौन सा करेक्ट है देख लेते हैं options. Social equality is not guaranteed in our constitution. अरे बिल्कुल गारंटीड है सोशल इक्वालिटी, क्यों नहीं मेंशन है, ठीक है। अगला लिखा है social equality already existed in our country. Okay, social equality guaranteed in our constitution, बिल्कुल it is guaranteed in our constitution. अगर आप आर्टिकल्स पढ़ेंगे फंडामेंटल राइट्स में, ठीक है, वहां पे भी राइट टू इक्वालिटी है, ठीक है, right to equality article number 14 से लेके 18 फंडामेंटल राइट्स में भी है, इवन preamble में भी मेंशन है इक्वालिटी का, सोशल इक्वालिटी वहां पे भी मेंशन है, ठीक है। तो याद रखिए इसका करेक्ट आंसर सी होगा क्योंकि ये चीज मेंशन है, रिमेंबर। तो social equality has been guaranteed in the constitution, मतलब राइट टू इक्वालिटी 14 से 18 यहाँ पे भी सोशल इक्वालिटी की मेंशन है, इवन preamble में भी सोशल इक्वालिटी मेंशन है, रिमेंबर, ठीक है। तो ये चीज आपको याद रखनी है, ठीक है, कि इक्वालिटी मेंशन है कॉन्स्टिट्यूशन में, बिल्कुल गारंटीड है।
नेक्स्ट बात करते हैं कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट क्या है। देखिए ये भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, इस साल भी यूपीएससी में क्वेश्चन आया, कौ-, पिछले साल भी क्वेश्चन आ चुका है। कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट या बहुत सबसे इंपॉर्टेंट फंक्शन क्या है कॉन्स्टिट्यूशन का, ये हमेशा पूछा जाता है। देखिए कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट या कॉन्स्टिट्यूशन का इंपॉर्टेंट फंक्शन क्या है, ठीक है, याद रखिए इसका मतलब होता है सरकार जो होगी वो लिमिटेड होगी, उसका अनलिमिटेड पावर्स नहीं होंगे, उसको कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग वर्क करना पड़ेगा। तो हमेशा इसका आंसर कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट का होगा कि government has limited by the terms of constitution. Constitution की वजह से लिमिटेड हो गई है, वो जो मन में आए वो काम नहीं कर सकती, वो कॉन्स्टिट्यूशन के अगेंस्ट वर्क नहीं कर सकती। तो D is the correct answer. Okay, next question है, one of the implication of equality in society is the absence of. Equality in society कैसे अचीव होगा, मतलब क्या चीज नहीं होना चाहिए। इक्वालिटी तब अचीव होगा जब आप किसी को क्या नहीं देंगे, बिल्कुल किसी को स्पेशल प्रिविलेज नहीं देंगे, तभी तो बराबरपन आएगा, इक्वालिटी आएगी ना। स्पेशल प्रिविलेज दोगे तो कोई ऑफकोर्स बढ़ेगा। तो यहाँ पे लिखा है क्या चीज़ नहीं होनी चाहिए अगर आपको इक्वालिटी इन द सोसाइटी लानी है, तो आपको एब्सेंस ऑफ क्या होना चाहिए, प्रिविलेज, मतलब प्रिविलेज नहीं होनी चाहिए, तभी इक्वालिटी अचीव हो सकती है, रिमेंबर। तो correct answer that is option number A, privileges. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 21, which of the following factors constitutes the best safeguard of liberty in the liberal democracy. ठीक है, लिबरल डेमोक्रेसी का मतलब क्या होता है? देखो लिबरल डेमोक्रेसी का एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल है, याद रखिएगा, जो आपके, अ, ऑर्गन्स ऑफ द गवर्नमेंट है, जैसे एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेचर, जुडिशरी, वो एकदम बैलेंस होके वर्क करें, प्रॉपर चेक एंड बैलेंस तो हो, बट अरे प्रॉपर बैलेंसिंग होके वर्क करें, ऐसे नहीं एक दूसरे की फील्ड में एंटर करें। ठीक है, तो उसको कहते हैं सेपरेशन ऑफ पावर। अगर आपको लिबरल डेमोक्रेसी की बात करनी है तो there should be separation of power, executive, legislature, judiciary. याद रखिए एक दूसरे बार बार हस्तक्षेप नहीं करें, उनके बीच में एक सेपरेशन होना चाहिए, अपने अपने अकॉर्डिंग वर्क कर सकें। सबसे सही चीज़ है लिबरल डेमोक्रेसी का कि चेक्स एंड बैलेंस हो, but there should be separation of power, organs of the government should be balanced. Okay, liberal democracy का मतलब होता है। तो इसमें बेस्ट आंसर जो है that is option number D, separation of power होगा तभी लिबरल डेमोक्रेसी आ सकती है। ठीक है, तो correct answer option number D है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, all individuals are fully and equally human. सारे इंडिविजुअल्स जो हैं वो फुली और इक्वली ह्यूमन बीइंग है, बिल्कुल ह्यूमन बीइंग है और ह्यूमन राइट्स सबको अलाउड है, आप भी एक ह्यूमन बीइंग, आपको भी ह्यूमन राइट्स अलाउड है। और ये कॉन्सेप्ट क्या है? ये यूनिवर्सलिज्म का कॉन्सेप्ट है। हर जगह कॉन्सेप्ट लगना चाहिए, चाहे आप यूएस में हो चाहे वो इंडिया में हो। तो is a principle known as universalism. याद रखिए यूनिवर्सलिज्म मतलब क्या होता है, हर जगह एक्टिव होगा, याद रखिएगा, क्योंकि human rights, principle of all individuals, ये चीज याद रखना आपको कि every person entitled for human rights without any discrimination, हर व्यक्ति को ह्यूमन राइट्स मिलनी चाहिए। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, क्वेश्चन नंबर 23। कितने क्वेश्चन आप लोग, लोग सोच रहे होंगे, 25 क्वेश्चन है, बस दो क्वेश्चन और बचे हुए हैं। Okay, India has people sovereignty because of because the preamble of the constitution begins with the word. अब बिगिंस कॉन्स्टिट्यूशन, अगर preamble की बात करें तो स्टार्ट कैसे होता है? आई थिंक preamble आप सबने पढ़ा होगा।
We the people of India, पहली लाइन यही है, तो बिल्कुल it begins with we the people of India, that is option number D. Okay, twenty fourth question, India is a republic. India republic है, है ना, sovereign, socialist, secular, democratic republic. Republic का मतलब क्या है बताया मैंने बहुत बार पॉलिटी में पढ़ाया हुआ है। रिपब्लिक का मतलब होता है जो इंडिया का हेड ऑफ द स्टेट होगा ना, वो हेरिडिटरी से नहीं इलेक्टेड होगा, याद रखिएगा, उसका इलेक्शन होगा, हेरिडिटरी नहीं होगा कि जो राजा था राजा का ही बेटा राजा बन जाएगा, ठीक है, याद रखिएगा यहाँ पर इलेक्शन होगा, इलेक्शन कुड बी डायरेक्ट और इनडायरेक्ट, बट इलेक्शन होगा। हमारे में हेड ऑफ द स्टेट कौन है? प्रेसिडेंट है, उसका इलेक्शन होता है, ऐसा नहीं कि वो अगला प्रेसिडेंट उसी का बेटा बन जाएगा। ओके, तो यार रिपब्लिक का मतलब इंडिया में है कि यहाँ पर कोई भी हेरिडिटरी रूलर नहीं है, ठीक है, यहाँ पर हमारे यहाँ इलेक्शंस होते हैं। तो correct answer option number C. Okay, last question, question number twenty fifth, how many types of justice, liberty, equality and fraternity is mention. देखिए अभी पढ़ाया मैंने, जस्टिस कितने टाइप के थे? थ्री टाइप्स ऑफ जस्टिस है, social social justice, economic justice और पॉलिटिकल जस्टिस। लिबर्टी फाइव टाइप्स की लिबर्टी है, मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। इक्वालिटी दो टाइप की है, ठीक है, और फ्रेटर्निटी एक टाइप की है, ठीक है। देखा है तो थ्री फाइव टू वन, तो करेक्ट आंसर ऑप्शन में ए है थ्री फाइव टू वन। अब मैं आपको बता भी हूँ, देखिए जस्टिस, जस्टिस तीन टाइप की, social, economic, political. Liberty five types की है, thought, expression, belief, faith and worship. Equality है दो टाइप की, स्टेटस एंड अपॉर्चुनिटी, और फ्रेटर्निटी जिस तरह मतलब एक टाइप की, dignity of individual and unity integrity of nation, remember. तो फ्रेटर्निटी एक टाइप की हो गई, तो सारे मैंने आपको टाइप्स बता दिए कितने कितने टाइप्स के हैं। तो बेस्ट आंसर जो था that is option number A, three five two one. Okay, तो आप देख रहे होंगे मैंने किस तरह preamble से ही, इतना छोटा सा टॉपिक है, अलग अलग टाइप के क्वेश्चंस कवर किए। ओके, और किस तरह पढ़ना होता है ये भी आपको समझ में आएगा। आप कह रहे होंगे सर ये preamble के नोट्स वगैरह कहाँ से मिलेंगे, वो मैं आपको बताता हूँ। बट उससे पहले अगर आपको ये इनिशिएटिव पसंद आ रहा हो, आप हमें कुछ कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं चैनल की ग्रोथ के लिए, it could be one rupee also, ten rupee also, fifty rupees, five thousand, कितना भी आप कर सकते हैं। अगर आप कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं तो हमारा फ़ोन पे, गूगल पे, पेटीएम नंबर है, आप कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। इसका पीडीएफ मैं आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड कर दूंगा, और आप चाहें तो कर सकते हैं, नहीं भी करोगे कोई दिक्कत नहीं है। आप वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वो भी काफ़ी है, ठीक है। अब आप सोचोगे सर इसके नोट्स या ये preamble आपने पढ़ाया, इसके कहाँ से नोट्स मिलेंगे, तो ये रही पॉलिटी के नोट्स। आप पॉलिटी के नोट्स ऑर्डर कर सकते हो, प्रॉपरली डायग्रामेटिकल फ्रेम में नोट्स बनाए गए हैं, आप इन नोट्स को ऑर्डर कर सकते हो। इसके लिए आपको करना क्या पड़ेगा, मेरा व्हाट्सएप नंबर दिया हुआ है, तुरंत आप व्हाट्सएप करो, नोट्स को ऑर्डर कर सकते हो, ठीक है। अगर आप मेरी क्लासेस चाहते हो तो मेरा एप्लीकेशन का नाम है देवाशीष क्लासेस, एप्लीकेशन डाउनलोड करो, वहां पर आपको मेरी सारी क्लासेस जो हैं वो अवेलेबल हो जाएंगी। वहां पर जाकर आप क्लासेस भी देख सकते हो, प्लस अगर आप स्पेसिफिक कोर्सेज देखना चाहते हो वो भी आपको मेरे एप्लीकेशन में अवेलेबल मिल जाएंगी। ओके, अगर आप वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक जरूर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। इस तरह की मैं लेक्चर्स बनाता रहूँ, टॉपिक वाइज एमसीक्यू सीरीज लाता रहूँ, क्योंकि आपको पता है कमिंग एग्जाम्स आ रहे हैं, तो आपको हर टॉपिक के एमसीक्यू करना जरूरी है। ओके, अगर आपको सीरीज पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर करें, टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, सिर्फ पढ़ाई की बात करते हैं। अगर इस तरह के इनिशिएटिव पसंद आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट बॉक्स ओपन है, कमेंट भी कर सकते हैं।
और ऐसे ही हम लेक्चर्स लाते रहें हर सब्जेक्ट से। अगर आप चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके बताइए, क्योंकि आप कमेंट करेंगे तो हम ऐसे लेक्चर्स और भी लाते रहेंगे। ओके, कोई डाउट क्वेरी है वो भी आप कमेंट कर सकते हैं। ओके, और प्लीज़ मैं सबसे रिक्वेस्ट करता हूँ वीडियो को प्लीज़ जितना हो सके उतना शेयर करिए, क्योंकि अगर व्यूज़ कम होंगे तो ऑफकोर्स हम ऐसे लेक्चर्स नहीं बना पाएंगे। आपको सपोर्ट करना पड़ेगा, वीडियो को लाइक करना पड़ेगा, जिससे कि हम ऐसे वीडियोज़ और लाते रहें, एग्जाम ओरिएंटेड कंटेंट प्रोवाइड करते रहें और पीडीएफ इस तरह की देते रहें। तो प्लीज़ इसको अलग अलग ग्रुप्स में ज़रूर शेयर करें। Thank you and have a nice day.